Welcome to BPSC Maker. दोस्तों आज है 11 अप्रैल 2022 और आज की इस वीडियो में 11 अप्रैल 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी की जानकारी मैं आपको विस्तारपूर्वक दूंगा। इस सीरीज के सारे वीडियो आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। डेली बेसिस पर यहाँ पर आप करंट अफेयर्स की तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। हम यहाँ पर चलेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। तो पिछले वीडियो का हमारा प्रश्न था कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के डेल्टा रैंकिंग में बिहार के किस जिले ने देश में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। इसकी कंप्लीट जानकारी हमने आपको दिया था और आपको बताया था इसके माम, इस मामले में बिहार का कटिहार जिला पहले स्थान पर था। तो किसी भी विकल्प में यहाँ पर कटिहार नहीं लिखा गया है, इस आधार पर हमारा फाइनल आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ई। ये वाला सेक्शन यहाँ पे राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ई यहाँ पर इसका सही उत्तर है। जबकि यहाँ पर दूसरे और तीसरे स्थान की बात करें तो क्रमशः दूसरे स्थान पर गया और तीसरे स्थान पर मुजफ्फरपुर था इस रैंकिंग के आधार पर। तो ये सारे पॉइंट यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। और बिहार के प्रतियोगी परीक्षा के लिए जो हमारा बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का एक पीडीएफ लॉन्च हुआ है, आप इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ साथ इस पीडीएफ फाइल को आप BPSC Maker App के थ्रू भी प्राप्त कर सकते हैं। वहां पर कोर्स के तहत आपको करंट अफेयर्स वाला जो कोर्स है उसके तहत वहां पर आपको ये उपलब्ध कराया जाएगा। हालांकि इसका बुक भी मार्केट में उपलब्ध है, अगर आपको मार्केट में बुक नहीं मिले तो आप इसे ऑनलाइन फ्लिपकार्ट और अमेजन से भी बाय कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। आपको इस पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है और जो वीडियो के अंत में प्रश्न पूछा जाएगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। आज के इस वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार के रहने वाले किस प्रोफेसर को अमेरिका की पर्ड्यू यूनिवर्सिटी ने विशिष्ट पूर्व छात्र पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Ramadhar Singh. Option number A यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। विस्तृत जानकारी आपको दे दूं कि बिहार के रहने वाले प्रोफेसर रामाधार सिंह को अमेरिका के पर्ड्यू यूनिवर्सिटी ने विशिष्ट पूर्व छात्र पुरस्कार से सम्मानित किया है। आप यहाँ पर इस इमेज में भी देख सकते हैं। इससे संबंधित कुछ और भी पॉइंट है जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। हमारा अगला पॉइंट है कि अमेरिका के इंडियाना में स्थित वेस्ट लाफायेट में स्वास्थ्य और मानव विज्ञान कॉलेज ने उन्हें यह सम्मान दिया है। एक उपलब्धि यहाँ पर यह भी इनके नाम पर बनी है जो कि आप अगले पॉइंट में देखेंगे। पर्ड्यू यूनिवर्सिटी के इतिहास में केवल दो मनोवैज्ञानिक ही उनसे पहले हैं जिन्हें यह सम्मान मिला है। ये मतलब यहाँ से आपको ध्यान रखना, ये इस प्रकार से रामाधार सिंह तीसरे ऐसे शख्स हैं जिन्हें विशिष्ट पूर्व छात्र पुरस्कार से भी हाल ही में अमेरिका में या फिर कह सकते हैं पर्ड्यू यूनिवर्सिटी के द्वारा सम्मानित किया गया है। अब यहाँ पे बात करें रामाधार सिंह की, तो वर्तमान में रामाधार सिंह अहमदाबाद विश्वविद्यालय की अमृत मोदी स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में प्रोफेसर है। तो इतनी सारी जुड़ी हुई जानकारी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट होगा हमारा दूसरा प्रश्न। तो ये दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में बिहार के किस जिले में रामनवमी के अवसर पर पांच लाख दीपों से भगवान श्री राम की भव्य आकृति बनाई गई। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भागलपुर जिले में। डिटेल जानकारी आपको दे दूं कि हाल ही में बिहार के भागलपुर में बारह रंगों के पांच लाख दीपों से भगवान श्री राम की भव्य व दिव्य आकृति बनाई गई। आप यहाँ पर इस इमेज में भी देख सकते हैं। हालांकि इसे हमने यहाँ पर जूम करके डाला है तो इसीलिए आपको यहाँ पर इस तरह का देखने को मिल रहा है। हालांकि यह बहुत बड़ा है, जो कि आपको ध्यान रखना पांच लाख दीपों का इसमें प्रयोग किया गया है और ये उपलब्धि अभी हाल ही में कह सकते हैं बिहार के नाम पर दर्ज हुई है, जो कि बिहार के भागलपुर में से बनाया गया था।
इसमें अगला पॉइंट ये कि लाजपत पार्क के मैदान में 8000 वर्ग फीट में दीपों से शहर के 25 स्थानीय कलाकारों ने यह आकृति बनाई है। हालांकि यहाँ पर एक पॉइंट हमने ये भी ऐड किया है कि हालांकि इसी प्रकार की भगवान श्री राम की आकृति वर्ष 2020 में मुंबई में चौवन सौ वर्ग फीट में 2 लाख दीपों से बनाई गई थी और यह Guinness book of world record में दर्ज भी हुआ है। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना। हालांकि ये भी उपलब्धि जो बिहार के नाम पर अभी दर्ज हुई है तो ये भी कह सकते हैं Guinness book of world record में शामिल होंगी। जब ये शामिल किया जाएगा तब भी मैं आपको इसकी जानकारी जरूर दूंगा। हालांकि इस तरह के प्रश्न जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए बात कर रहे हैं भागलपुर की, तो बात आती है भागलपुर जिला के। भागलपुर जिला जो है ये बिहार के किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है। चूंकि आपको एक पॉइंट यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि बिहार के, बिहार नहीं बल्कि भारत के 100 शहरों को स्मार्ट शहर के रूप में मतलब कह सकते हैं विस्तार करने के लिए चुना गया था केंद्र सरकार के द्वारा। उनमें से बिहार का भागलपुर शहर भी शामिल है। बिहार से 4 शहरों का चयन किया गया था स्मार्ट शहर के लिए। अब यहाँ पे अगर हम बात करें भागलपुर की, तो भागलपुर के बारे में सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर यह ध्यान रखिए, बिहार के 9 प्रमंडल में से भागलपुर भी एक प्रमंडल है और भागलपुर प्रमंडल का हेडक्वार्टर अर्थात जो मुख्यालय ये भागलपुर है और इसके अंतर्गत आते हैं 2 जिले। आपको मैंने बताया कि बिहार का जो भागलपुर प्रमंडल है ये राज्य का सबसे छोटा प्रमंडल है। इसके अंतर्गत 2 जिले आते हैं, एक तो है भागलपुर, दूसरा है बांका। अब यहाँ पर हमने ब्रैकेट में ये 6 और 3 क्यों लिखा है, ये इसलिए लिखा गया, यहाँ से भी बीपीएससी के एग्जाम में प्रश्न बने हैं, इस आधार पर हमने इसे ऐड किया है। बेसिकली यह यह है, यहाँ पे जो हमने ब्रैकेट में लिखा है ये मतलब कह सकते हैं ये इंडिकेट कर रहा है कि भागलपुर जिला जो है ये अन्य जिलों के साथ सीमा को जो साझा करता है तो कुल मिलाकर 6 जिले हैं। और बांका की बात करें तो बांका 3 जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। अभी हाल ही में जो 65वीं बीपीएससी एग्जाम आयोजित हुई थी वहां पर एक प्रश्न बना था पटना जिला से संबंधित, पटना जिला की सीमा कितने जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है, तो इसका जो राइट आंसर हुआ ये था 9 जिलों के साथ। ये भी आपको ध्यान रखना, इसीलिए हमने यहाँ पर इसे इंडिकेट कर दिया है। अब यहाँ पर बिहार वाले मैप पर जब आप भागलपुर की स्थिति को ढूंढेंगे तो ये आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से भागलपुर देखने को मिलेगा। भागलपुर की बात करें तो भागलपुर जिला की सीमा जो आपको ध्यान रखना है ये 6 जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। ये 6 जिले कौन कौन से हैं ये आपको ध्यान रखना चाहिए। पहला तो है कटिहार, हम यहाँ पे कटिहार से स्टार्ट कर रहे हैं। कटिहार 1, पूर्णिया 2, मधेपुरा 3, खगड़िया 4, मुंगेर 5 और बांका 6। कुल मिलाकर 6 जिले हैं जो कि भागलपुर के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। और अभी हमने चर्चा किया भागलपुर के अंतर्गत 2 जिले हैं, यानी कि भागलपुर प्रमंडल में 2 जिले हैं, एक तो है भागलपुर, दूसरा है बांका। बांका की बात करें तो बांका के बारे में मैंने अभी आपको बताया कि बांका जिला की सीमा 3 जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। ये 3 जिले कौन कौन से यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बांका है, पहला तो हो जाएगा भागलपुर 1 नंबर, दूसरा होगा मुंगेर, तीसरा होगा जमुई। तो कुल मिलाकर 3 जिलों के साथ बांका अपनी सीमा को साझा करता है। तो ये सारी जुड़ी हुई जानकारी को आपको ध्यान रखना, आप चाहें तो इसे आप अपनी कॉपी में भी सुविधा के अनुसार नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट होगा यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न। ये अगला तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में बिहार के अरवल जिले के फिल्म निर्माता मुकुंद नारायण की किस शॉर्ट फिल्म को उनचालीसवें Busan international short film festival के लिए चयनित किया गया है। bihar current affairs के दृष्टिकोण से आप इसे इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रख सकते हैं।
इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा यानी कि इस फिल्म का जो नाम है आपको ध्यान रखना पताल ती, अर्थात ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। विस्तृत जानकारी आपको दे दूं कि बिहार के अरवल जिले के रहने वाले मुकुंद नारायण की लघु फिल्म अर्थात शॉर्ट फिल्म पताल ती को उनचालीसवें Busan international short film festival के लिए चयनित किया गया है। तो यहाँ से आप ये ध्यान रखें उनचालीसवें Busan international short film festival के लिए भी हाल ही में ये पताल ती मूवी जो कि शॉर्ट मूवी है इसका चयन किया गया है। आगे ये लिखा गया कि बुसान के फिल्म फेस्टिवल में चयन के बाद इसे ऑस्कर के लिए नामित किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे यह कि विश्व के 111 देशों के 2548 यानी कि 2548 फिल्मों में से 40 सर्वश्रेष्ठ फिल्मों में से इस फिल्म का चयन किया गया था, यानी कि जो टॉप 40 फिल्म का चयन हुआ था इसमें पताल ती को भी शामिल किया गया था। हमने यहाँ पे आगे लिखा कि Busan international short film festival में तीन साल बाद किसी भारतीय फिल्म को चुना गया है। पिछली बार उन्नीस में एक फिल्म को चुना गया था। यहाँ पर बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में उसकी जानकारी आगे लिखा गया। इससे पहले वर्ष 2019 में रेमजा राज की मलयालम फिल्म मिडनाइट रन का चयन हुआ था, यानी कि बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के लिए। तो ये भी यहाँ से जानकारी याद रखिए। अब यहाँ पे बात करें बिहार के अरवल जिले की, तो अरवल जिले के बारे में हम लोग डिटेल जानकारी देखेंगे। अरवल जिले की बात करें तो ये अरवल जिला जो है ये पटना पटना नहीं बल्कि मगध प्रमंडल के अंतर्गत आता है। मगध प्रमंडल के अंतर्गत है कुल मिलाकर पांच जिले जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। मगध प्रमंडल का जो मुख्यालय ये है गया, और यहाँ से पांच जिले इसके ये हैं, एक तो है गया, दूसरा औरंगाबाद, तीसरा है जहानाबाद, चौथा है नवादा और पांचवा है अरवल। अरवल की अगर हम बात करें तो अरवल जिला जो है ये कह सकते हैं राज्य का यानी कि बिहार का अड़तीसवां जिला, यानी कि सबसे नवीनतम जिला जो है ये अरवल जिला है। बिहार में अभी वर्तमान में अड़तीस जिले हैं। हालांकि बिहार का उनचालीसवां जिला बनाए जाने की घोषणा भी हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया था, जो कि बिहार का जो कह सकते हैं पटना जिला है, पटना जिला के बाढ़ क्षेत्र को बिहार का उनचालीसवां जिला बनाए जाने की घोषणा अभी हाल ही में कह सकते हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किया गया। अब यहाँ पे हम लोग चर्चा कर रहे थे बिहार के अरवल जिले की, तो अरवल जिला जो है ये राज्य के यानी कि बिहार के छह जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। अब ये छह जिले कौन कौन से वो जानकारी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। बिहार वाले मैप पर नजर डालिए, सबसे पहले आप ढूंढिए कि अरवल कहाँ पर है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये अरवल की स्थिति है बिहार वाले मैप पर। अब यहाँ पे बात करेंगे ये छह जिले कौन कौन से जिसके साथ अरवल अपनी सीमा को साझा करता है। तो हम यहाँ पर गया से स्टार्ट करते हैं, एक तो हो गया गया, दूसरा है जहानाबाद, तीसरा है पटना, चौथा है भोजपुर, पांचवा है रोहतास और छठा है औरंगाबाद। तो इस प्रकार कुल मिलाकर छह जिले हैं जो कि कह सकते हैं अरवल के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। अब यहाँ पे हमारा अगला होगा चौथा प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में बिहार विश्वविद्यालय में साध के अनुरूप सृजन पुस्तक का लोकार्पण हुआ है। इसके लेखक कौन है? इस पुस्तक का नाम है साध के अनुरूप सृजन। इस पुस्तक का लोकार्पण अभी हाल ही में बिहार विश्वविद्यालय में हुआ है। आपको यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है इसके लेखक कौन है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अर्थात प्रोफेसर रेवती रमन। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि बिहार विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के आलोचक व हिंदी विभाग के शिक्षक रहे प्रोफेसर रेवती रमन की पुस्तक साध के अनुरूप सृजन का विमोचन किया गया है। ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे हमने आगे लिखा गया यह पुस्तक आचार्य जानकी बल्लभ शास्त्री के कृतत्व या फिर कह सकते हैं क्रिएटिविटी पर केंद्रित है। ये सारी जानकारी यहाँ से जान के, हालांकि यहाँ पर आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं इसके लेखक कौन है, तो यहाँ से आप ये जाने कि इस पुस्तक का नाम क्या है और इसके लेखक कौन है। एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको दे दूं कि पिछला वीडियो जो चैनल पर अपलोड किया गया था वहां पर मैंने आपसे एक बात शेयर किया था कि करंट अफेयर्स का आप लोगों से वीकली टेस्ट लिया जाएगा। जो वीकली टेस्ट होगा ये करंट अफेयर्स का केंद्रित होगा। विगत सात दिनों में जितने भी करंट अफेयर्स के वीडियो आप डेली बेसिस पर यहाँ पर देखें उसी का मतलब कर सकते हैं एक टेस्ट लिया जाएगा, उसी सारे प्रश्नों पर केंद्रित होगा वो टेस्ट। उसका पहला वीडियो चैनल पर अपलोड है, आप जाकर के वीकली करंट अफेयर्स के तहत उस वीडियो को देख सकते हैं। प्लेलिस्ट बनाए, आप वहां पर जाकर के पहले वीडियो को देखिए, अपनी राय वहां पर दीजिए, वहां पर जो भी फीडबैक आप देना चाहते हैं, जो भी सुधार करना चाहते हैं वो आप वहां पर देख सकते हैं। हालांकि वो जो वीडियो अपलोड किया गया उसमें आपको पूर्ण रूप से टेस्ट वाले फीलिंग दिया गया, वहां पर आपको टाइमर लगा है, टाइम के अनुसार वहां पे प्रश्नों को आप सॉल्व कर सकते हैं। उसका पीडीएफ फाइल भी निःशुल्क आप लोगों के लिए उपलब्ध कराया गया है। BPSC Maker App को डाउनलोड कीजिए, करंट अफेयर्स वाले सेक्शन में जाइए, वहां पर आपको एक कॉलम दिखेगा वीकली करंट अफेयर्स का। वीकली करंट अफेयर्स जो वो बिल्कुल निःशुल्क है, वहां पर आपको किसी प्रकार के कोई चार्ज देने की आवश्यकता नहीं है। आप वहां पर जाकर वीकली करंट अफेयर्स जो बिहार स्पेशल होगा उसे प्राप्त कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारा अगला होगा पांचवा प्रश्न। ये पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में विश्व बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने किस राज्य को पचहत्तर सौ करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की है, यानी कि सात हजार पांच सौ करोड़ रुपए ऋण देने की घोषणा की है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गुजरात राज्य के लिए कर सकते हैं, ये घोषणा की गई है। आपको इस प्रश्न पर बता दूं कि विश्व बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने गुजरात सरकार के mission school of excellence project के लिए सात हजार पांच सौ करोड़ रुपए का ऋण प्रदान करने की घोषणा की है। तो इसका जो संबंध है ये गुजरात सरकार से है। इस परियोजना का उद्देश्य राज्य में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना है, जिसको लेकर भी हाल ही में ये घोषणा किया गया है। यहाँ पर हमने आगे इसी परियोजना से रिलेटेड पॉइंट को लिखा कि इसके तहत राज्य सरकार अगले पांच वर्षों में दस हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी और राज्य के सभी पैंतीस हजार एक सौ तैंतीस सरकारी और पांच हजार आठ सौ सैंतालीस अनुदान प्राप्त स्कूलों को कवर करेगी। यानी कि इन सारे स्कूलों में यहाँ पर कर सकते हैं शिक्षा की गुणवत्ता को लेकर कार्य किया जाएगा, ये जो मतलब ऋण लिया जा रहा है। यहाँ पर हमने गुजरात की चर्चा की तो गुजरात के बारे में एक पॉइंट बता दूं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। ये पॉइंट यहाँ पर यह कि हाल ही में गुजरात में ही नदियों के सम्मान में नदी उत्सव कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी, जो जानकारी हमने आपको विस्तार पूर्वक दिया था। नदियों के सम्मान में नदी उत्सव कार्यक्रम की जो शुरुआत हुई है इसका संबंध है गुजरात से। अब यहाँ पर हम आगे चर्चा करेंगे विश्व बैंक की। तो विश्व बैंक के बारे में अर्थात वर्ल्ड बैंक के बारे में हमने कुछ पॉइंट लिखा है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। तो विश्व बैंक अर्थात वर्ल्ड बैंक एक विशिष्ट संस्था है और इसका उद्देश्य सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना है। इसी को लेकर के 1944 में इसे गठित किया गया था। विश्व बैंक समूह पांच अंतरराष्ट्रीय संगठनों का एक ऐसा समूह है जो कि सदस्य राष्ट्रों को वित्त और वित्तीय सलाह भी देता है। विश्व बैंक के अगर हम सिद्धांत की बात करें अर्थात इसके मोटो की बात करें तो इसका मोटो है गरीबी मुक्त विश्व के लिए कार्य करना। इसकी स्थापना हुई थी जुलाई 1944 में। मुख्यालय इसका है वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में। वर्तमान में विश्व बैंक के 190 सदस्य देश हैं और अध्यक्ष हैं डेविड मालपास। और सीईओ की बात करें तो वर्तमान में विश्व बैंक के सीईओ हैं अंशुला कांत।
नेक्स्ट होगा यहाँ पे हमारा छठा प्रश्न। यह प्रश्न की हाल ही में अपनी मौद्रिक नीति समीक्षा में आरबीआई द्वारा रिवर्स रेपो रेट को कितना रखा गया है। हालांकि ये अपरिवर्तित रखा गया है। यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी है जो कि मैं आपको विस्तार पूर्वक बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे बात करें इस प्रश्न के राइट आंसर की, तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए अर्थात तीन दशमलव तीन पांच परसेंट, यानी कि रिवर्स रेपो रेट की बात किया जा रहा था। रिवर्स रेपो रेट की बात किया जाए तो तीन दशमलव तीन पांच, जबकि अगर बात करें रेपो रेट की तो रेपो रेट में यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाता है। विस्तृत जानकारी आपको बता दूं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने अपनी मौद्रिक नीति समीक्षा में रेपो रेट को चार परसेंट और रिवर्स रेपो रेट को तीन दशमलव तीन पांच पर अपरिवर्तित रखा है। और यहाँ पर आपको एक पॉइंट ये भी ध्यान रखना पड़ेगा जो कि एक मतलब कह सकते हैं प्रश्न के तौर पर आपको इसे देखना है। तो आरबीआई ने लगातार दसवीं बार प्रमुख ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। लगातार ये दसवीं बार है जो कि इसे अपरिवर्तित रखा गया है। तो यहाँ से आपको ये सारी चीजें ध्यान रखना चाहिए। अब यहाँ पे दो टर्म आया, एक तो है रिवर्स रेपो रेट, दूसरा है रेपो रेट। तो दोनों की जानकारी यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। ये आखिर है क्या, तो आपको बता दूं कि रेपो रेट सबसे पहले हम बात करेंगे। तो रेपो रेट की अगर बात करें तो बैंकों को जब अपने रोजमर्रा के कामकाज के लिए भारी भरकम रकम की जरूरत पड़ती है तब वे भारतीय रिजर्व बैंक अर्थात आरबीआई से कर्ज लेते हैं और इस ऋण पर रिजर्व बैंक जिस दर से उनसे ब्याज वसूल करता है उसे ही रेपो रेट कहा जाता है। I hope कि आप यहाँ पर इसे समझ चुके हैं। एक बार मैं पुनः रिपीट कर रहा हूँ, भारत में जितने भी बैंक है रोजमर्रा के कामकाज के लिए जो भी ऋण लेते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अर्थात केंद्रीय बैंक से, तो इस ऋण को रिजर्व बैंक जिस दर पर उन्हें मतलब कह सकते हैं उनसे ब्याज वसूल करती है इस ऋण के लिए, उसे ही कह सकते हैं रेपो रेट कहा जाता है। अब इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें रिवर्स रेपो रेट की, तो ये बिल्कुल इसके विपरीत है। इसमें हमने जो चीजों को लिखा है आप इसे ध्यानपूर्वक समझिए। इसमें लिखा गया कि बैंकों के पास जब दिन भर के कामकाज के बाद बड़ी रकम बच जाती है तो उस रकम को रिजर्व बैंक में रख देते हैं और इस रकम पर आरबीआई उन्हें ब्याज देता है और रिजर्व बैंक इस रकम पर जिस दर से ब्याज देता है उसे ही रिवर्स रेपो रेट कहा जाता है। यानी कि कामकाज के बाद जो भी बड़ी, बड़ी रकम बच जाती है तो वैसे में बैंक रिजर्व बैंक अर्थात केंद्रीय बैंक में उस रकम को रखती है, तो उस रकम पर कह सकते हैं आरबीआई के द्वारा उस पर ब्याज दिया जाता है, उसी ब्याज को रिवर्स रेपो रेट कहा जाता है। I hope कि आप यहाँ पर दोनों टर्म को आसानी से समझ चुके हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसे बार बार देखेंगे तो आपको ये कंप्लीट तौर पर याद हो जाएगा। हम यहाँ पर चलेंगे आगे, बात है रिजर्व बैंक की। तो रिजर्व बैंक के बारे में कुछ जानकारी है जो कि अति महत्वपूर्ण है। हमने सभी को यहाँ पर लिखा है। रिजर्व बैंक की बात किया जाए तो आरबीआई इसका मतलब कर सकते हैं, शॉर्ट में इसे आरबीआई कहा जाता है। रिजर्व बैंक की स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस के प्रावधानों के अनुसार एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी और ये भारत का केंद्रीय बैंक है, साथ ही साथ ये भारत के सभी बैंकों का संचालक है और यह भारतीय रिजर्व बैंक भारत की अर्थव्यवस्था को भी नियंत्रित करता है। यहाँ पे आगे ये लिखा गया रिजर्व बैंक का केंद्रीय कार्यालय प्रारंभ में कोलकाता में स्थापित किया गया था, जिसे कि उन्नीस सौ सैंतीस में अस्थायी रूप से मुंबई स्थानांतरित किया गया। जबकि यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला है कि आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति वित्त मंत्री की सलाह पर प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। आरबीआई के प्रतीक चिन्ह की बात किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ताड़ का पेड़ और बाघ, जो कि आप यहाँ पर इस लोगो में देखिए, ये आरबीआई का प्रतीक चिन्ह या फिर कह सकते हैं लोगो है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, बाघ और ताड़ का पेड़ जो है ये कह सकते हैं इसका प्रतीक चिन्ह है। आरबीआई का हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय है मुंबई और आरबीआई के गवर्नर वर्तमान में शक्तिकांत दास जो कि उर्जित पटेल की जगह पर है और शक्तिकांत दास आरबीआई के पच्चीसवें गवर्नर है। नेक्स्ट होगा यहाँ पर हमारा सातवां प्रश्न।
ये अगला प्रश्न है कि हाल ही में 8 अप्रैल को सेना आयुध कोर अर्थात आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अर्थात इसका दो सौ सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। आपको बता दूं कि 8 अप्रैल 2022 को सेना आयुध कोर अर्थात आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स ने अपना दो सौ सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया है। हम यहाँ पर इसकी स्थापना की बात करें तो हालांकि 8 अप्रैल 1775 को बोर्ड ऑफ ऑर्डिनेंस की स्थापना के साथ यह कोर अस्तित्व में आया था और वर्तमान में अगर बात करें तो आयुध सेवा के महानिदेशक lieutenant general R K S Kushwaha है। तो ये सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। नेक्स्ट होगा हमारा आठवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि हाल ही में वर्ष 2021 के संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? इस प्रश्न का हमारा right answer option number D अर्थात सतपाल मलिक इसका सही उत्तर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में मेघालय के राज्यपाल सतपाल मलिक को वर्ष 2021 के अंत, 2021 के अंत नहीं बल्कि 2021 के संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आप यहाँ पर सतपाल मलिक को देख सकते हैं, वर्तमान में मेघालय के राज्यपाल हैं। यहाँ पर हमने आगे लिखा कि साथ ही पूर्व अनुसंधान और विश्लेषण विंग के निदेशक एस एस दुलत को वर्ष 2020 के लिए संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोनों यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और यह सम्मान उन्हें पुणे स्थित गैर सरकारी संगठन सरहद द्वारा सम्मानित किया गया। सरहद की बात करें तो एक संगठन है और यहाँ पर उसकी जानकारी हमने लिखा है। तो सरहद एक सामाजिक, सांस्कृतिक और शैक्षणिक संगठन है या फिर शैक्षिक संगठन है जो कि भारत के सीमावर्ती क्षेत्रों में संघर्ष प्रभावित लोगों के कल्याण के लिए समर्पित है। यानी कि इन्हीं सारे मतलब कह सकते हैं क्षेत्रों पर यह सरहद संगठन के द्वारा कार्य किया जाता है। तो ये यहाँ से ध्यान रखना आपको। और नेक्स्ट होगा हमारा नवा प्रश्न। एक चीज ध्यान रखिए, अगर आपको लगे कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में आरबीआई ने डीसीबी बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किन की पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दी है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि मुरली नटराजन। आपको बता दूं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने मुरली एम नटराजन को डीसीबी बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में दो साल की अवधि के लिए 29 अप्रैल 2022 से 28 अप्रैल 2024 तक पुनर्नियुक्त करने की मंजूरी दी है। यानी कि इनकी जो नियुक्ति हुई अगले दो वर्ष के लिए की गई है और ये इस पद पर 2024 तक बने रहेंगे 28 अप्रैल तक। इसमें अगला पॉइंट है कि मुरली नटराजन अप्रैल 2009 से बैंक के एमडी और सीईओ हैं और 2024 में वह बैंक के नेतृत्व में 15 साल पूरे करेंगे। ये जानकारी आपको ध्यान रखना, अभी जो इनका कार्यकाल को बढ़ाया गया है 2024 किया गया है, तो इस आधार पर देखें तो 2024 में बैंक के नेतृत्व में वे 15 साल पूरे करेंगे। और यहाँ पर आप मुरली नटराजन को इस इमेज में भी देख सकते हैं। चूंकि यहाँ पे हम चर्चा कर रहे हैं डीसीबी बैंक की, तो डीसीबी बैंक की स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना ध्यान रखिए वर्ष 1930 में ये स्थापित किया गया था और इसका मुंबई, इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। ये भी जानकारी ध्यान रखना आपको। अगला होगा दसवां प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस देश को मानवाधिकार परिषद से निलंबित करने की मंजूरी दी है? इस प्रश्न का right answer option number A यानी कि रूस को कह सकते हैं यहाँ पर इस परिषद से निलंबित करने की मंजूरी अभी हाल ही में दी गई है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने रूस को विश्व निकाय की प्रमुख मानवाधिकार परिषद से निलंबित करने के प्रस्ताव को हाल ही में मंजूरी दी है और इसको लेकर के अभी हाल ही में वोटिंग की प्रक्रिया भी अपनाई गई थी, जिसको यहाँ पर हमने लिखा है। तो अमेरिका द्वारा शुरू किए गए प्रस्ताव में प्रस्ताव के पक्ष में तिरानवे वोट मिले, जबकि चौबीस वोट, चौबीस देशों ने वोट नहीं दिया और भारत सहित अंठावन देशों ने इसमें भाग ही नहीं लिया था। तो ये भी यहाँ पर डाटा आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें मानवाधिकार परिषद की, तो आपको ध्यान रखना संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के जो मतलब कह सकते हैं हेडक्वार्टर या फिर मुख्यालय है, ये जेनेवा में स्थित है। ये जानकारी ध्यान रखना आपको।
अगला होगा हमारा ग्यारहवां प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में इंदिरा गांधी दिल्ली महिला तकनीकी विश्वविद्यालय ने किस देश की यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में यह समझौता किया गया है मलेशिया के साथ, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि दिल्ली सरकार द्वारा संचालित इंदिरा गांधी दिल्ली महिला तकनीकी विश्वविद्यालय ने यूनिवर्सिटी मलेशिया पर, परलिस के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है। अब इस समझौते की बात करें तो यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में द्विपक्षीय अनुसंधान के अवसरों को बढ़ावा देगा और इस समझौते के तहत दोनों विश्वविद्यालय में द्विपक्षीय अनुसंधान के अवसरों और संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के साथ साथ छात्र और शिक्षक के आदान प्रदान का प्रावधान है। ये पॉइंट यहाँ से ध्यान रखिएगा। इस तरह की चीजें आपको इंटरव्यू तक आपकी मदद करेगा, तो सारे चीजों को नोट कीजिए। अगर नोट नहीं कर सकते हैं, BPSC Maker App पर ये तमाम सुविधाएं उपलब्ध है, आप वहां पर जाकर ये सारे मटेरियल का नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। अगला होगा बारहवां प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में आरबीआई अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा वित्त वर्ष 2022-23 के लिए मुद्रास्फीति की दर कितना रहने का अनुमान लगाया गया है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है, ये दर, दर का जो अनुमान लगाया गया है इसका राइट आंसर होगा 5.7%। आपको इसके बारे में बता दूं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने पहले के 4.5% के मुकाबले वित्त वर्ष 2022-23 के लिए भारत की मुद्रास्फीति 5.7% पर रहने का अनुमान लगाया है। ये जानकारी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में कंप्लीट जानकारी ऑलरेडी मैंने आपको दे दिया है और मुद्रास्फीति की बात करें तो मुद्रास्फीति के बारे में भी मैंने आपको कई बार बतलाया है। अब यहाँ पे आज मैं इसे स्किप कर रहा हूँ, अगर आप लोगों में से किसी को पता है तो आप यहाँ पर कमेंट करके इसकी जानकारी दे सकते हैं। हम चलेंगे आज के इस वीडियो के प्रश्न पे। आज के इस वीडियो के प्रश्न पे जाने से पहले आपको बता दूं कि जो लोग बीपीएससी और सीडीपीओ जैसे एग्जाम की तैयारी में लगे हैं तो अभी रामनवमी के अवसर पर एक ऑफर आया है, तो इस ऑफर का लाभ उठाकर BPSC Maker App पर हमारे तमाम मटेरियल को कम कीमत पर प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान रखना ऑनलाइन टेस्ट सीरीज मिलेगा आपके एग्जाम के लिए और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे मटेरियल है जो कि आपको बहुत बहुत मदद करेगा आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षा में। एक यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना, जनवरी, फरवरी और मार्च ये तीनों महीने संबंधित हमने एक मास्टर वीडियो कर सकते हैं मंथली वाइज चैनल पर अपलोड किया, जो कि रिवीजन पर्पज से आपको वन लाइनर फॉर्मेट में प्रोवाइड किया गया है। आपको ध्यान रखना ये आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षा में आपके बहुत मदद करेगा, ये आप रिवीजन पर्पज से देख सकते हैं। अब यहाँ पे इस वीडियो का हमारा जो प्रश्न है, ये प्रश्न है कि हाल ही में बिहार के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी एवं राजनीतिक बाबू जगजीवन राम की कौन सी जयंती मनाई गई है। इसकी डिटेल जानकारी हमने आपको दिया है, बतलाइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा और ये बिहार के किस जिले के रहने वाले हैं। कंप्लीट जानकारी आप यहाँ पे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अगर आप डेली बेसिस पर यहाँ पर वीडियो देखते हैं, अगर हम आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो यहाँ पर आप लोग कमेंट लिखिए। कमेंट करने से यह होता है कि आपकी उपस्थिति यहाँ पर दर्ज होती है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो कि मुझ-, मुझसे लगभग कर सकते हैं 2 सालों से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, कमेंट कीजिए। यहाँ पर जितनी बातें मैं आपको बतलाता हूँ वो आप लिखेंगे। लिखने से ये क्या होता है, आपके माइंड पे असर पड़ता है, जोड़ देते हैं आप और उसके बाद वहाँ पर लिखते हैं तो ये आपको लंबे समय तक के लिए याद होता है। तो इसे डिटेल में आप लोग जरूर लिखें। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।